आज हम बनाएंगे बांगड़ा फिश फ्राइए देखें यहाँ पर मैंने चार बांगड़ा लिया है इसे मैं अच्छे से धो कर साफ कर लूँगी यहाँ पर सबसे पहले हम इसका मसारा तयार करते हैं तो यहाँ पर मैं एक चमश अधा कलस्ट का पेस्ट ले रही हूँ उसमें मैं आदा नीम्बू का रस डालूँगी इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो चमश लाल मिश पाउडर एक चमश धनिया पाउडर आदा चमश गरम मसाला थोड़ी सी हल्दी नबग जाएगा इसमें टेस्ट के हिसाब से सारी चीज़ों को हम चमश से अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चायद इसमें पानी भी डाल सकते हैं बट मैंने डालूँगी क्योंकि फिश में मिक्स करने के बाद ये प्रॉपर मसाला अच्छे से तैयार हो जाएगा तो देखिए फिश को मेंने अच्छे से साफ कर लिया है अब इसमें डाल देंगे और अच्छे से हम मसाले को लगा देंगे देखिए इसमसाला लेकर हम अच्छे से लगाएंगे फिश को मैंने ऐसे कट लगा दिया है ताकि अच्छे से अंदर मसाला अब्जर्व हो जाए देखे ऐसे अच्छे से लगाने के बाद इसे हम आदे से घंटे के लिए रख देंगे अब इसमें मैं एक एक करके फिश डाल दूँगी और इसे दोनों साइड से अच्छा सा कलर आने तक का हम फ्राय कर लेंगे तो यह एक साइड से हो गई है अब इसे मैं पलट दूँगी फिश फ्राय हो गई है अब इसे हम अलग से प्लेट में निकाल लेंगे तो देखिए हमारी फिश रेड़ी है इसके उपर आप निम्बू निचोड के खाईए तो यह बहुत ही मज़ेगी लगेगी अगर मेरे रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए अला आफिस्